पंजाब की किसानों को रहात देते हुए केंद सरकार ने मंडियों में कई सर्विक्षिन करने के बाद श्रतिगर्स गेहुं फसलों की खरीद की अनुमय सीमा को बढ़ा कर 6% करने की गोशना की है केंद सरकार की कई टीमों ने पंजाब के कई जिलों में गर्मी की शुरुआत को देखते हुए सुखे गेहुं के दाने का आकलन करने के लिए सर्विक्षिन किये जाने के बाद ये फैसला लिया है एक सर्वे टीम दौरा एक रिपोर्ट भी तयार की गई है जिसमें कहां गया है कि शुरुआती गर्स फसलों का 6% खरीदा जा सकता है इसका मतलब ये है कि जो किसान पहले केवल 2% स्रती गर्स फसल बेचते थे वे अब उसी को 6% बेच सकेंगे जिसे केंद सरकार दौरा खरीदा जाएगा इससे ना केवल उन किसानों को बड़ी रहात मिलेगी जिनहें लू के परिणाम भुगतने की संभावना है बलकि किसानों को बिना किसी बड़े नुकसान के बेचे जाने वाले बजार उत्पाद को भी संतुलित किया करेगा केंद सरकार दौरा गठित क्रीमों ने पंजाब के कई जिलों में लू की शुरुवात को देखते हुए शतिगस गेहूं के दाने का आकलन करने के लिए व्यापक्षन विक्षन भी किया ये मंढियों में शतिगस अवस्था में पड़े कई टन गेहूं को देखते हुए किस समू ने पंजाब के मुख्य मंतरी भगवतमान के से भी मुलाकात की जिसके बाग इसे केंद सरकार को सौब दिया गया जिसने पांच संबंधी टीमों का गठन भी किया गया है पंजाब सरकार ने चालू खरीज सीजन में हुए नुकसान के लिए दिशा निर्देश पर भी विचार करने के केंद के फैसले का स्वागत किया है पंजाब ने सरकार से बिना किसी मूले कटावती के श्रतिगर्स फसलों के मांड दंडों में और छूट देने की अनुमती देने के लिए भी कहा था पिश्रे हफते की शुरुआत में बता दे मंडियों में अब तक 36 लाग टन गेहूं आ चुका है और राज की खरीद एजंसियों ने पहले ही 33 लाग टन फसल की खरीद कर ली है विशेश रूप से टीम अन्य उत्तर भारती राज्यों का भी शर्वेक्षन कर रही है जहां इसी तरह की स्तिती आ गई है हाला कि संबंदित राज्यों के लिए एक निर्णे लिए जाना अभी बाकी है तो बड़ी खबर में अभी बस इतना ही और बड़ी अपडेट्स के लिए आप बने रहे हैं मार्केट टाइमस टीवी के साथ मुझे दीजिए जाज़त नमस्कार जाना ही जाएमस टीवी के लिए संबंदित नमस्कार